यह lesson number eight the lion and the young man का वीडियो पार्ट टू। इसमें हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइजेस। एक्सरसाइजेस में सबसे फर्स्ट है हमारे पास बुक में listen and repeat. Shock, lock, dock, dance, fence, hence, deed, need, seed, urge, merge, verge, brick, prick, trick. Word power. Word power में हम देख रहे हैं fill in the blanks with the words given below. तो यहाँ हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं गिवन बिलो मतलब नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनको आपको इन ब्लैंक्स में फिल uh, करके इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है, क्योंकि अभी ये है इनकम्प्लीट। जब इन सही वर्ड्स को सही प्लेस पर आप uh, लिखेंगे तब ये कंप्लीट हो जाएंगे। अफ्रेड ऑफ, अफ्रेड ऑफ का मीनिंग मतलब डरा हुआ, लिव्ड मीन्स रहा, रहना का लिव का लिव्ड है मतलब रहा, और नियर बाय मीन्स पास से, इन अ हरी मतलब जल्दी में। Once Raju Monu and two rats, मतलब राजू मोनू और दो चूहे, ब्लैंक इन अ हाउस, तो वो क्या करते थे? लिव्ड इन अ हाउस मतलब रहा करते थे राजू मोनू और दो चूहे। वन डे राजू वॉज, एक दिन राजू बहुत जल्दी में था, तो हम लिखेंगे in a hurry. What happened asked Monu. अब राजू जल्दी में था तो मोनू ने पूछा व्हाट हैपन मीन्स क्या हुआ, आस्क्ड मीन्स पूछना। Come on to the house, come on to the house blank said Raju. Raju ने कहा घर के अंदर आओ। कौन से घर के अंदर आओ? ये जो पास में घर है उसके अंदर आओ, जल्दी से मतलब घर के अंदर आओ। Come on to the house, घर में आओ। But why asked Monu. Monu ने कहा पर क्यों? Because I am blank the fat cat that I saw today in this house said Raju. तो राजू ने कहा कि मैं because I am afraid of, क्योंकि मैं बहुत डरा हुआ हूँ। क्यों? क्योंकि एक मोटी बिल्ली, क्योंकि मैंने एक मोटी बिल्ली को देखा है, मैं एक मोटी कैट से डरा हुआ हूँ, सो जल्दी से इस घर में आ जाओ, राजू ने कहा। तो हमें यहाँ समझ में आ रहा है कि यहाँ राजू और मोनू क्या है, टू रैट्स हैं, और उन्होंने क्या उस उसमें से राजू ने क्या देख लिया है, फैट कैट को देख लिया, मोटी बिल्ली को देख लिया, और वो घर के अंदर जाने के लिए मोनू को कह रहा है।
Comprehension. Question number one यहाँ है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। Question one, who was called by the lion? Lion, who was called by the lion? Answer, the young man was called by the lion. मतलब लायन ने किसको बुलाया? लायन ने यंग मैन को बुलाया। What did the lion want? Answer, the lion wanted to be free from the cage and ate the young man. Lion क्या चाहता था? लायन चाहता था पिंजरे से मुक्त हो जाना और उसके बाद यंग मैन को खाकर अपनी भूख मिटाना। What was the young man afraid of? Answer, he was afraid of the lion. The young man किससे डर रहा था? तो यंग मैन किस चीज़ से डरेगा? पूरे के पूरे लायन से ही डरेगा। तो वो लायन से डर रहा था क्योंकि पता है कि बहुत ही खतरनाक वो एनिमल होता है। What did the lion promise to the young man? Lion ने यंग मैन से क्या प्रॉमिस किया था? The lion promise to the young man that I will give you golden bangles and won't kill you. मैं तुम्हें गोल्डन बैंगल्स दूँगा और मैं तुम्हें बिल्कुल और मैं मारूँगा नहीं, कुछ नहीं करूँगा मतलब। How did the old man solve the problem? Old man ने प्रॉब्लम कैसे सॉल्व की? Answer, the clever old man made a trick to lock the lion into the cage again. तो ओल्ड मैन ने एक ट्रिक की जिससे कि वो लायन को फिर से पिंजरे में बंद कर सके। What was the lion man's advice to the young man? Old man's advice, old man's advice to the young man. तो ओल्ड मैन की यंग मैन को क्या एडवाइस मतलब क्या सलाह थी? The old man advice to the young man, आप यहाँ ध्यान देंगे, यहाँ एडवाइस की स्पेलिंग क्वेश्चन में A D V I C E है और यहाँ पर A D V I S E S E है, ठीक है। तो ये अंतर इसलिए आया है, ये दोनों एडवाइस है, दोनों का मतलब सलाह ही होता है, लेकिन यहाँ पर ये जो एस वाला एडवाइस है इसका उपयोग क्रिया के रूप में किया जाता है, मतलब वर्ब के फॉर्म में। यहाँ पूछा गया है क्वेश्चन में कि ओल्ड मैन ने यंग मैन को क्या एडवाइस दी थी, तो यहाँ advice as a noun, noun की तरह यूज हुआ है और यहाँ पर एडवाइस एक वर्ब की तरह यूज हुआ है, तो यहाँ स्पेलिंग में अंतर होता है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। एडवाइस की दो स्पेलिंग्स होती हैं और दोनों का मतलब एक ही होता है, पर इनका उपयोग अलग-अलग तरह से होता है। तो द ओल्ड मैन एडवाइज्ड, जिससे एडवाइस से एडवाइज्ड बना, to young man help only those who deserve, मतलब उनकी मदद करो जो डिजर्व करते हैं, मतलब जो वास्तव में उस मदद के काबिल हो, जिनको सच में उस मदद की ज़रूरत हो, ठीक है। तो ये वाला जो एडवाइस है सीई वाला, इसके तीन फॉर्म नहीं होते, लेकिन इस एडवाइस के तीन फॉर्म होते हैं।
Say yes or no. Number B, the old man was a clever man. Old man clever थे? Yes. The cage was too small to keep a lion in it. Cage lion को रखने के लिए बहुत छोटा था। No. The lion killed both the men. Lion ने दोनों आदमियों को मार दिया। No. The young man thanked the old man. Young man ने ओल्ड मैन को थैंक्स कहा। Yes. Number C, take the correct answer. Number one, the lion was caught in a net, in a cage, in a large bag, in a trap. मतलब लायन पकड़ा गया था, नेट मीन्स जाल में, केज मीन्स पिंजरे में, लार्ज बैग मीन्स बड़े बैग में, इन अ ट्रैप मीन्स एक जाल में, एक चाल बना के जाल में। तो इसमें से क्या सही है? In a cage. Next objective number two, the lion showed the young man. Lion ने यंग मैन को दिखाया a silver bangle, two golden rings, a diamond ring या टू गोल्डन बैंगल्स। तो आंसर है टू गोल्डन बैंगल्स, दो सोने के कंगन दिखाए थे, तो फोर वाला ऑप्शन करेक्ट है। Number three, the lion sorry the young man wanted to get the golden bangles, to help the lion, to see the lion free, to make the cage empty. जो यंग मैन है वो चाहता था गोल्डन बैंगल्स को पाना, लायन की हेल्प करना, या वो लायन को फ्री देखना चाहता था, या फिर वो पिंजरा खाली करना चाहता था। तो आंसर क्या है? To get the golden bangles, क्योंकि वो उसको ग्रीड आ गई थी, लालच आ गया था कि कैसे वो गोल्डन बैंगल्स ले ले, इसलिए उसने लायन की हेल्प की थी। Number four, the old man was, old man कैसे थे? फूलिश, ग्रीडी, क्लेवर या मैड? तो ओल्ड मैन थे क्लेवर, ओल्ड मैन क्लेवर था, clever. Next number five, we should help, हमें उनकी मदद करना चाहिए। एवरीबडी मीन्स हर किसी की, ओनली फॉर फ्रेंड our friends, केवल अपने दोस्तों की, आर एनिमीज अपने दुश्मनों की, ओनली दोज हु डिजर्व, उनकी जिनकी करनी चाहिए, जो डिजर्व करते हैं। So correct answer is only those who deserve. We should help only those who deserve. Grammar in use, grammar है अब इस चैप्टर का।
A read the following सबसे पहले इन सेंटेंसेस को पढ़िए। Number A the lion was very big lion बहुत बड़ा था। Number B he could not go into the cage और वो पिंजरे में नहीं जा सकता था। We can combine these two sentences into one sentences हम इन दोनों सेंटेंसेस को, ये ए और बी वाले को जोड़कर एक एक सेंटेंस में इसी बात को कह सकते हैं। मतलब हम दोनों सेंटेंसेस को कंबाइन कर सकते हैं मतलब जोड़ सकते हैं। ऐसे नहीं कि इसको लिख दिया और इसके बाद इसको लिख दिया, इस तरह से नहीं, इस तरह से। The lion was too big to go into the cage. तो यहाँ टी डबल ओ वाला टू और टी ओ वाले टू में अंतर है। ये टू प्रिपोजिशन है और इस टी डबल ओ टू का मतलब कहीं पर होता है बहुत और कहीं मतलब होता है भी। तो इसका मतलब ये हुआ कि लायन बहुत बड़ा है, बड़ा था। He could not go into the cage मतलब वह पिंजरे में नहीं जा सकता। तो हम ये भी कह सकते हैं कि लायन पिंजरे के लिए बहुत बड़ा था। The lion was too big to go into the cage. Lion पिंजरे के लिए बहुत बड़ा था। तो दो सेंटेंस की जगह हमने कंबाइन करके एक ही सेंटेंस में बात कर दी। अब next, now combine the following pairs of sentences as shown above. जैसे आपको ऊपर दिखाया गया है, एज शोन अबव का मतलब जैसे ऊपर दिखाया गया है उसी तरह से ये नंबर वन के ए बी, नंबर टू का ए बी, नंबर थ्री का ए बी, नंबर फोर का ए बी, नंबर फाइव का ए बी, मतलब आपको पेयर्स में सेंटेंसेस दिए गए हैं वन टू थ्री फोर और फाइव में। पेयर मीन्स जोड़े में आपको दिए गए हैं और आपको कंबाइन करके नया सेंटेंस बनाना है। तो हम एक एक करके लेते हैं। Number one, he was very poor, वह बहुत पुअर था। He was not able to save enough money, वह पर्याप्त मनी को सेव करने के लिए एबल मतलब सक्षम नहीं था, मनी बचाने के लिए सक्षम नहीं था। तो इसको हम एक सेंटेंस इस तरह से बना सकते हैं। कैसे? हम इस तरह से करें कि हमने यहाँ पर ही वॉज लिख दिया और वेरी के प्लेस पर क्या लगा दिया, टू। वेरी के प्लेस पे लगा दिया टू। इस to T double O two का मतलब होता है भी या बहुत। तो इस तरह से हमने क्या किया, यहाँ पर ही वॉज टू पुअर और सेकंड सेंटेंस की जब बारी आई तो हमने इसको नहीं लिखा और यहाँ से हमने पूरा लिख दिया है, he was too poor to save enough money. Similarly second वाला, the lion was very weak, he could not go out to hunt. Lion बहुत कमज़ोर था, वह शिकार के लिए नहीं जा सकता था। तो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि लायन शिकार करने के लिए बहुत कमज़ोर था।
बाहर जाकर शिकार करने के लिए बहुत कमज़ोर था। तो हमने क्या किया? The lion was very की जगह क्या लिखा हमने? टू वीक और यहाँ से to go out for hunt he could not go की जगह हम लिखेंगे to to go out to hunt क्योंकि यहाँ टू क्या कर रहा है? इन दोनों सेंटेंस को ज्वाइन करने का काम कर रहा है। यहाँ पर टू ऑलरेडी हमको सेकंड वाले सेंटेंस में मिला हुआ था। तो यहाँ हमको यहाँ से यहाँ तक नहीं लिखना है और इसके बाद वेरी के प्लेस पर क्या लिख देंगे हम? टू और यहाँ पर फिर सीधे ये सेंटेंस आ जाएगा, लेकिन हमको टू यूज करना पड़ेगा। तो जिससे ये क्या हो गया? The lion was very weak he could not go out to hunt the lion was too weak to go out for hunt बाहर जाकर शिकार करने के लिए बहुत कमजोर है। Number three the fox was very clever fox बहुत चालाक थी। ही चालाक था। He did not fall on lion's trap वह शेर के बिछाए जाल में नहीं फंसा। तो इसको हम कंबाइन कर देंगे। वेरी की जगह टू यूज करेंगे और टी ओ टू हम ज्वाइनिंग वर्ड की तरह यूज करेंगे, जिससे दोनों सेंटेंसेस को हम कंबाइन कर सके, इसको और इसको, और इतने वर्ड्स को हम छोड़ देंगे। तो क्या बन गया sentence the fox was too clever to fall into the lion's trap यहाँ पर हम क्या करेंगे? ये इनटू है। इनटू ओ के प्लेस पर आई लिखेगा। Into the lion's trap next number four the headmaster is very busy he can't see anybody till four o'clock पहले सेंटेंस का मतलब है कि हेडमास्टर मतलब प्रधान अध्यापक बहुत बिजी हैं। ही लगा है मतलब प्रधान अध्यापक है, ठीक है? तो प्रधान अध्यापक बहुत बिजी हैं। दूसरे सेंटेंस ये है कि he can not see anybody till four o'clock यहाँ सी का मतलब है मिलना तो वह चार बजे तक किसी से नहीं मिल सकते। तो इस सेंटेंस को हम कंबाइन करेंगे कैसे? हम वेरी की जगह क्या लिखेंगे? टी डबल ओ टू और इसको हम टी ओ टू से ज्वाइन करेंगे और ही कांट को हम यहाँ पर हटा देंगे। तो क्या हो जाएगा? The headmaster is too busy to see anybody till four o'clock. Last sentence, pair of sentence sentences he was very frightened वह बहुत डरा हुआ था। ही did not speak वह बोल नहीं सका, वह नहीं बोला। तो हम इसे क्या बोल सकते हैं? He was very के प्लेस पे टू टू आ जाएगा टू फ्राइटेंड टू स्पीक इसको हम टू बोलते हैं और इसको हम बोलते हैं टू। तो he was too frightened to speak वह बोलने के लिए बहुत डरा हुआ था।
Let's write. How can you help your parents, school staff, neighbours? Write five sentences about it. आप अपने पेरेंट्स मतलब अपने माता पिता, स्कूल के स्टाफ मतलब स्कूल में काम करने वाले सभी लोग, जैसे कि आपके टीचर्स, प्रिंसिपल, नर्स और सफाई करने वाले, प्यून, सब वॉचमैन, सभी की हेल्प आप कैसे कर सकते हो। नेबर्स मीन्स पड़ोसी। तो इनके लिए आपको पांच वाक्य बनाने हैं, जैसे कि number one, I help my parents to arrange my clothes at proper place. मैं अपने कपड़ों को अरेंज करके सही जगह पर रखकर भी अपने पेरेंट्स की हेल्प करता हूँ या कर सकता हूँ। I help my school staff to maintain cleanliness. मैं स्कूल में साफ़ सफाई को मेंटेन करके, सफाई नहीं करनी है लेकिन हमें कोई भी गार्बेज है तो वो डस्टबिन में डाल के प्रॉपर प्लेस पर रख के डेस्क बेंचेस को डिस्टर्ब ना करके, आ, हम और दीवारों पर कुछ भी लिख, लिखना नहीं चाहिए, डेस्क पर लिखना नहीं चाहिए, इस तरह से हम मेंटेन कर सकते हैं क्लीनलीनेस एंड डिसिप्लिन, और ऐसे करके हम अपने स्कूल स्टाफ की हेल्प कर सकते हैं। Number three, I help my neighbours to offer to help water in garden. यदि आप फ्री हैं तो आप अपने पड़ोसियों को ये हेल्प कर सकते हैं कि आप उनके गार्डन में पानी डाल दें, इस तरह से आप हेल्प कर सकते हैं, वो बहुत खुश होंगे। I help my school staff to obey them. और सबसे बड़ी चीज़, यदि आप अपने स्कूल स्टाफ को ओबे करें मतलब वहाँ के अनुशासन और आज्ञा का पालन करते हैं, तो भी ऐसे करके आप अपने स्कूल स्टाफ की हेल्प कर सकते हैं। Number five, I help my parents to clean table after meal. हमेशा खाना खाने के बाद आप अपने, आपको अपना टेबल साफ करना चाहिए, प्लेट उठाकर रखना चाहिए, इस तरह से भी आप अपने पेरेंट्स की हेल्प करते हैं या कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं, जैसे कि सबसे अच्छी बातें भी इसमें आपको शामिल करना चाहिए। जैसे जब भी आप अपने नेबर्स को देखते हो तो आप नमस्ते या good morning, good afternoon, good evening आपको हमेशा विश करना चाहिए और अच्छी तरह से सभी से बातें करना चाहिए। और कभी भी किसी को कोई भी हेल्प की ज़रूरत पड़े जो आप कर सकते हैं तो हमेशा रेडी होना चाहिए हेल्प के लिए। Next, let's do best out of waste. तो कई बार हमारे घर में वेस्ट मटेरियल्स पड़ा होता है, वही वेस्ट मटेरियल जिसका कोई यूज़ नहीं होता, specially packing cover, soft drink straws, plastic water bottle और गिफ्ट रैप पेपर्स, कार्डबोर्ड्स, बहुत से शॉपिंग के बाद जो पैकेट्स बचते हैं और कई तरह की पैकेजिंग होती है, वेस्ट मटेरियल्स हमारे पास पड़ा होता है, पुराने कॉपी किताब। So collect some waste materials from your house and make a doll और अ फ्लावर पॉट। तो आप फ्लावर पॉट बनाओ उनसे या फिर डॉल बनाओ। Make a list of materials in the space given below. तो आप क्या करेंगे कि आपने जो भी बनाया उसमें क्या-क्या मटेरियल आपको लगा वो आप नीचे लिखेंगे। इसी का नाम होता है बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट, मतलब वेस्ट मटेरियल से आपने कुछ बेस्ट बना दिया, कुछ अच्छा बना दिया। तो ख़राब चीज़ों से, बेकार की चीज़ों से कुछ अच्छा बनाना ही कहलाता है बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट। तो जैसे कि मान लीजिए कि आप एक डॉल बना रहे हैं, तो डॉल के लिए मान लीजिए आपको लग रहा है यूज्ड बॉटल, मतलब ऐसी उपयोग की हुई बॉटल जो कि अब कचरे में आपको डालना ही है, उसको आप यूज़ नहीं कर रहे हैं। Number two, soft drink straws. Straws क्या होते हैं, जैसे आपको ये पिक्चर में दिख रहे हैं, वही कोल्ड ड्रिंक पीने, कोल्ड ड्रिंक को पीने वाले जो पाइप शेप के होते हैं ये straws. Face of old doll, कई बार टूटी फूटी डॉल होती है, उसका फेस आपको काम आ जाएगा इसमें। और शाइनी क्लॉथ मतलब कुछ पुराने पड़े हुए चमकीले कपड़े। तो इस तरह से भी आप इसमें कोई डॉल आप बना सकते हैं। तो ये यूज्ड मटेरियल हो गए और ये आपकी इस तरह से आप क्या बना सकते हैं, कोई डॉल बना सकते हैं। तो ये कंप्लीट हो गया आपका लेसन नंबर एट। अब मिलेंगे लेसन नंबर नाइन में। Thank you so much.